Hello students, welcome to our current affairs class. In this class we will discuss some important current affairs. So आज की क्लास में हम 7th and 8 July 2024 के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे जो किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज की क्लास में first we will discuss some important national news. तो कुछ अंतर्राष्ट्रीय समाचार हम डिस्कस करेंगे। देन सम nationalnews, कुछ राष्ट्रीय समाचार, कुछ राज्य समाचार, news related to state government, अगर किसी स्टेट गवर्नमेंट ने कोई स्कीम स्टार्ट की है या कुछ भी इनिशिएट किया है स्टेट गवर्नमेंट ने, हम वो देखेंगे। Then some banking and financial news, कुछ बैंक और फाइनेंस से रिलेटेड न्यूज डील करेंगे। सम डिफेंस न्यूज, रक्षा समाचार, विज्ञान और प्रौद्योगिकी समाचार, some important news related to sports event, तो खेल समाचार, कुछ इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड खबरें देखेंगे। देन हम कुछ न्यूज देखेंगे, इंपॉर्टेंट Current Affairs देखेंगे अपॉइंटमेंट एंड रेजिग्नेशन से related. Then summit and conferences, और लास्ट में हम कुछ ऑब्सिरीज और शोक समाचार देखेंगे। क्लियर? तो ये हमारे टॉपिक्स होंगे जो आज की क्लास में डिस्कस करेंगे और फाइनली हम एक बार क्विक रिवाइज करेंगे इस सेशन को through summary. So let's start the session. The image used in our slide deck are for educational purpose only. We respect the intellectual property right of the original creator and owner of these images. If you are the owner of any of the image used in this deck and have any concern or issue, please contact us at sathee at the rate I I T K dot A C dot in and we shall remove the images. हमारे स्लाइड डेक में उपयोग की गई छवियां केवल शैक्षणिक उद्देश्य के लिए हैं। हम इन छवियों के मूल रचनाकारों और मालिकों के बौद्धिक संपदा अधिकारों का सम्मान करते हैं। यदि आप इस डेक में उपयोग की गई किसी भी छवि के मालिक हैं और कोई चिंता या समस्या है तो कृपया हमें SATHEE at the rate I I T K dot A C dot in पर संपर्क करें और हम छवियों को हटा देंगे। सो स्टार्ट करते हैं आज की पहली इंटरनेशनल न्यूज के साथ। तो फिलीपींस और जापान ने एक नई सुरक्षा समझौते पर आ, साइन किया है बेसिकली। तो Philippine has Japan has joined a new security agreement. तो अभी इंडो फिलीपीन क्षेत्र में बढ़ती चिंताओं के बीच यह समझौता किया गया है। यह समझौता उनकी सैन्य सेनाओं को एक दूसरे देशों में अधिक आसानी से प्रवेश करने की अनुमति भी दिलाता है। मींस फिलीपीन और जामा, जापान की जो आर्मीज हैं वो एक दूसरे कंट्री में इजीली एंटर कर सकती हैं। Next is a national news. Recently, Government of India makes ISI mark mandatory for stainless steel and aluminium kitchen utensils. So what is ISI? ISI is India's Indian Standards Institution. तो भारत सरकार ने मैंडेटरी किया है कि भारत में जितने भी स्टेनलेस स्टील और एल्यूमिनियम से किचन के यूटेंसिल्स बनेंगे उन पर किसका साइन होना जरूरी है? आईएसआई का साइन होना, साइन होना बहुत जरूरी है।
सो भारत सरकार ने भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा निर्धारित राष्ट्रीय गुणवत्ता मानों के अनुरूप स्टेनलेस स्टील और एल्यूमिनियम रसोई के बर्तन के लिए भारतीय मानक संस्था चिन्ह को अनिवार्य कर दिया है। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा 14 मार्च 2024 को आईएसआई चिन्ह को अनिवार्य बनाने वाले गुणवत्ता नियंत्रण आदेश जारी किए गए। उसके साथ साथ बीआईएस ने दो भारतीय मानक तैयार किए हैं। स्टेनलेस स्टील के लिए जो कोड होगा वो I S one four seven five six two thousand twenty two होगा और एल्यूमिनियम के लिए I S one six six zero two thousand twenty four होगा। अगर कोई भी बेसिकली पर्सन इन मानदंडों का या इन बेसिकली कंप्लायंसेस का पालन नहीं करता है, इन स्टैंडर्ड्स का पालन नहीं करता है, तो ये एक पनिशेबल ऑफेंस होगा, उसके ऊपर पेनल्टी इंपोज की जाएगी। Next is national news, commemorate coin of R S hundred release in memory of Lokmat founder Jawahar Darda. तो 2 जुलाई 2024 को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने लोकमत मीडिया ग्रुप के संस्थापक जवाहरलाल ओमल अमोल चंद दर्डा की जन्म शताब्दी के उपलक्ष्य में सौ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया है। दर्दा की 101वीं जयंती पर मुंबई के यशवंतराव चव्हाण ऑडिटोरियम में सिक्का जारी किया गया। सिक्के पर जवाहरलाल दर्दा की प्रतिमा और अंग्रेजी तथा देवनागरी लिपि में शिलालेख हैं। इस कार्यक्रम में उपस्थित प्रमुख व्यक्तियों में उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और लोकमत मीडिया समूह के अध्यक्ष डॉक्टर विजय दर्डा भी शामिल हुए। तो सौ रुपए का सिक्का जारी किया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, किसकी 101वीं जयंती पर? लोकमत मीडिया ग्रुप के संस्थापक की 101वीं जयंती पर। Clear? Next is Ministry of Rural Development sign MOU with Convergence Energy Service Limited. तो अभी क्या किया है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने कन्वर्जेंस एनर्जी सर्विस लिमिटेड के साथ क्या किया है, एमओयू साइन किया है to facilitate the sustainable transport for rural entrepreneurship through electric bicycle for self help group women. Clear? So ग्रामीण विकास मंत्रालय ने स्वयं सहायता समूह एसएचजी, बेसिकली क्या है SHG? SHG self help group है जिसमें नाबार्ड के जो प्रशिक्षक होते हैं वो गाँव में जाके लोगों को स्किल्स प्रोवाइड करते हैं और उसके साथ साथ काम प्रोवाइड करते हैं। तो ग्रामीण विकास मंत्रालय ने स्वयं सहायता समूह की महिला के लिए इलेक्ट्रिक साइकिल के माध्यम से ग्रामीण उद्यमिता के लिए सतत परिवहन को सुविधाजनक बनाने के लिए कन्वर्जेंस एनर्जी सर्विस लिमिटेड के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं।
Stree which is basically sustainable transport for rural entrepreneurship through electric bicycle का उद्देश्य ग्रामीण महिलाओं को इलेक्ट्रिक साइकिल के माध्यम से हरित गतिशीलता तक पहुँच, पहुँच प्रदान करके सशक्त बनाना है। उसके साथ साथ एमओयू पर हस्ताक्षर ग्रामीण आजीविका के संयुक्त सचिव मोआरडी समृद्धि शरण और सी एस एल के एमडी और सीईओ विशाल कपूर द्वारा किया गया। यह साझेदारी ग्राम ग्रामीण महिलाओं के आर्थिक और सामाजिक सशक्तिकरण का समर्थन करती है और लखपति दीदी योजना को बेसिकली बनाए रखने का लक्ष्य भी रखती है। Next is President Draupadi Murmu confers ten Kirti Chakra and 26 Shaurya Chakra. तो 5 जुलाई को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सशस्त्र बल, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों और राज्य केंद्र शासित पुलिस प्रदर्शनों, पुलिस के कर्मियों को 36 शांतिकाल वीरता पुरस्कार, जिनमें 10 कीर्ति चक्र और 26 शौर्य चक्र हैं, वो प्रदान किए। पुरस्कार कहाँ पर दिए गए हैं? ये राष्ट्रपति भवन में रक्षा अलंकरण समारोह के दौरान दिए गए। मरणोपरांत दिए गए कीर्ति चक्र के प्राप्तकर्ताओं में चार केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल से थे, तो चार मेंबर्स सीआरपीएफ से थे जिन्हें मरने के बाद कीर्ति चक्र दिया गया है। इस बार भारतीय सेना, भारतीय वायुसेना, भारतीय नौसेना और गृह मंत्रालय कर के कर्मियों को भी शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया है। Next is judicial commission form to investigate Hathras stampede. तो हाथरस में भी भगदड़ हुई थी, तो उसको बेसिकली उसकी जांच के लिए एक न्यायिक आयोग का गठन किया गया है। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने तीन सदस्यीय न्यायिक आयोग का गठन किया है। यह आयोग 3 जुलाई 2024 को हाथरस में एक सत्संग के दौरान हुई भगदड़ की जांच करेगा। दुर्घटनापूर्ण घटना में लगभग 121 लोगों की मृत्यु हुई थी। उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने इस आयोग के लिए अधिसूचना जारी की है। Clear? Okay, next is also a national news. Basically केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल गोयल ने लाइसेंसिंग शुल्क में रियायतों की घोषणा की है। तो जो लाइसेंसिंग फीस होती है बेसिकली उसमें कुछ छूट प्रदान की गई है बाय केंद्रीय मंत्री या केंद्रीय मिनिस्टर पीयूष गोयल। सो महिला उद्यमियों को शुल्क में लगभग 80 परसेंट की छूट का लाभ मिलेगा। इसमें भी सबसे ज्यादा लाभ किसको मिलेगा? महिला उद्यमिताओं को मिलेगा, जो वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप है उनको इसका लाभ मिलेगा। एम एस एम ई को पेट्रोलियम और विस्फोटक सुरक्षा संगठन के तहत 50 परसेंट की कमी दिखाई गई है। उसके साथ साथ ये पेट्रोलियम और विस्फोटक क्षेत्रों में महिला और एमएसएमई की भागीदारी को बढ़ावा देने का लक्ष्य रखती है। तो लाइसेंसिंग फीस पर छूट दी गई है by union minister Piyush Goyal. Womens को मिलेगी 80 परसेंट की छूट और उसके साथ साथ जो एमएसएमई के जो एमएसएमई में पेट्रोलियम और विस्फोटक सुरक्षा संगठन है उनको जो छूट मिलेगी वो 50 परसेंट की छूट मिलेगी।
Clear? Next is Ministry of Culture initiate project PARI for the forty six World Heritage Committee meeting. तो हम सबको पता है जो छियालीसवीं वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी मीटिंग है वो पहली बार भारत में हो रही है और इसी के लिए मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने PARI project, PARI means public art of India project launch किया है। The project is executed by Lalit Kala Akademi and National Gallery of Modern Art. तो कहां पर यह प्रदर्शित किया जाएगा? Lalit Kala Akademi and National Gallery of Modern Art. It aim to blend Indian millennium old artistic heritage with modern themes and techniques. तो इसका उद्देश्य भारत की छह शताब्दियां पुरानी कलात्मक विरासत को आधुनिक विषयों और तकनीकों के साथ मिश्रित करना है। This initiative is part of forty six World Heritage Committee meeting. तो ये किसका पार्ट रहेगा? बेसिकली छियालीसवीं विश्व धरोहर समिति बैठक का हिस्सा रहेगा। नेक्स्ट is state news. तो अभी क्या किया है, जो हमारे National Commission for Protection of Child Rights हैं, जो राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग है, उसने जो झारखंड की माइंस है, मीका माइंस है, वहां पे जो चाइल्ड लेबर है उसको पूरी तरह से बैन कर दिया है। तो झारखंड की अभ्रक खदानों को एनसीपीसीआर द्वारा बाल श्रम मुक्त घोषित किया गया है। यह घोषणा झारखंड के कोडरमा में एक कार्यक्रम में हुई थी। एनसीपीसीआर के अध्यक्ष प्रियांक कानूनगो ने इस अभ्रक खनन में बाल श्रम की आपूर्ति श्रृंखला को साफ करने के पहले सफल प्रयास के रूप में उजागर किया है और यह बाल श्रम के खिलाफ लड़ाई में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित होगा। Next is banking and financial news. तो women entrepreneurship platform and TransUnion CIBIL Limited partner to launch Shahar program to empower womens. तो शहर प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, किसके थ्रू लॉन्च किया गया है? By W E P women entrepreneurship platform and TransUnion CIBIL partner के थ्रू, जिसका मेजरली एम क्या होगा, भारत में जो वुमेन्स हैं उनको क्या करना, एम्पावर करना। तो इस शहर प्रोग्राम के थ्रू वुमेन्स को फाइनेंशियल लिटरेसी दी जाएगी, वित्तीय साक्षरता प्रदान की जाएगी, उसके साथ साथ क्रेडिट एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी, बिजनेस स्किल्स प्रोवाइड किए जाएंगे और उसके साथ साथ बिजनेस टूल्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। इस प्रोवा-, इस जो ये जो प्लान है इसको लॉन्च किया है अन्ना रॉय ने, जो मिशन निर्देशक हैं वर्ल्ड वीमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म की और प्रधान आर्थिक सलाहकार हैं ये नीति आयोग की। क्लियर? तो महिलाओं को उद्यमिता के लिए वित्त तक पहुंचाने का लक्ष्य है शहर इनिशिएटिव का या कार्यक्रम का। Next is RBI penalise five bank including PNB for regulatory non compliance. तो हम सबको पता है बैंकिंग रेगुलेटिंग एक्ट के तहत आरबीआई के पास पावर है कि आरबीआई किसी भी बैंक पर पेनल्टी इंपोज कर सकता है अगर वो आरबीआई के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग कार्य नहीं कर रहे हैं। तो 2024 की 5 जुलाई को भारतीय रिजर्व बैंक ने विभिन्न आरबीआई निर्देशों का पालन न करने के लिए पंजाब नेशनल बैंक सहित पाँच बैंकों पर जुर्माना लगाया है। कि पीएनबी पर लगभग 1.31 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है, जबकि अन्य दंडित बैंकों में गुजरात राज्य कर्मचारी सहकारी बैंक है, रोहिका केंद्रीय सहकारी बैंक, राष्ट्रीय सहकारी बैंक और बैंक कर्मचारी सहकारी बैंक शामिल हैं। यस बैंक पर कटे फटे नोटों का आदान प्रदान न करने के लिए दस हजार रुपए का भी जुर्माना लगाया गया है। भारतीय रिजर्व बैंक ने शिमशा सहकारी बैंक नियमितता का लाइसेंस उसकी बिगड़ी वित्तीय स्थिति के कारण भी रद्द कर दिया है। तो रिजर्व बैंक ने लाइसेंस भी कैंसिल किया है, उसके साथ साथ रिजर्व बैंक ने क्या किया है, यश बैंक पर फटे पुराने नोटों का आदान प्रदान न करने के लिए दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया है। नेक्स्ट उसके साथ साथ RBI cancel licence of Banaras Mercantile Cooperative Bank. तो due to basically inadequate capital and earning prospect, RBI ने Varanasi based Banaras Mercantile Cooperative Bank का लाइसेंस पूरी तरह से कैंसिल कर दिया। बैंक ने 4 जुलाई 2024 से जमा स्वीकार करने और वापस करने सहित बैंकिंग व्यवसाय करना बंद कर दिया है। सहयोग के आयुक्त और सहकारी समिति के पंजीयक यूपी से बैंक को बंद करने और एक परिसमापक नियुक्ति करने का आदेश जारी करने का अनुरोध किया गया है। जनवरी से कई अन्य सहकारी बैंकों के लाइसेंस भी रद्द कर दिए जाएँगे। Next is also a banking news. Paytm introduce Paytm Health SATHEE health care and income protection plan for its merchant. तो पेटीएम ने अपने व्यापारियों के लिए पेटीएम हेल्थ साथी स्वास्थ्य और आय सुरक्षा योजना पेश की है। तो पेटीएम ने अपने व्यापारी भागीदारों के लिए पेटीएम हेल्थ साथी नामक एक स्वास्थ्य और आय सुरक्षा लॉन्च किया है, जो इसका नाम है पेटीएम फॉर बिजनेस। योजना की शुरुआत पैंतीस रुपए प्रति माह से होती है और इसका उद्देश्य पेटीएम के व्यापारी भागीदारों की भलाई की रक्षा करना है। आय सुरक्षा दुर्घटनाओं, प्राकृतिक आपदाओं या हड़ताल के कारण व्यापार में रुकावटों को कवर करती है। Next is LIC raise stake in IDFC First Bank to 2.68% via private placement. तो LIC ने क्या किया है, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ने निजी प्लेटफॉर्म के माध्यम से IDFC first bank में अपनी हिस्सेदारी 2 पॉइंट बढ़ाकर 2.68% कर ली है।
तो पहले जो एलआईसी की आईडीएफसी बैंक में हिस्सेदारी थी वो 0.20 परसेंट थी, जिसे अभी इसने बढ़ाकर 2.68 परसेंट कर लिया है। एलआईसी ने निजी प्लेटफॉर्म ऑफ़र में आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक के लगभग 1860 34 900 शेयर औसत मूल्य 80.63 रुपीस में प्रति शेयर के हिसाब से खरीद लिया है। कुल अधिग्रहण लागत लगभग 1500 करोड़ रुपए है। आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक भारत में एक यूनिवर्सल बैंक है जो end to end cooperative banking और ट्रेड फाइनेंस की सेवाएँ प्रदान करता है। Next is Karnataka sign two MOU with DN Solution and EMNI Co Limited worth एक वन थाउज़ेंड फोर्टी करोड़। तो कर्नाटका ने क्या किया है? दो एमओयू साइन किए हैं किसके साथ? डीएन सॉल्यूशन के साथ और ईएमएनआई सॉल्यूशन के साथ, जिनकी कितनी कीमत है लगभग एक हज़ार चालीस करोड़। तो कर्नाटका सरकार ने सियोल दक्षिण कोरिया में डीएन सॉल्यूशन और ईएमएनआई कंपनी लिमिटेड के साथ 1040 करोड़ रुपए के दो समझौतों पर बेसिकली ज्ञापन किया है। डीएन सॉल्यूशन ने मशीन निर्माण सुविधाओं और एक अनुसंधान एवं विकास केंद्र के निर्माण के लिए 1000 करोड़ रुपए की प्रतिबद्धता जताई, जिससे लगभग साढ़े तीन सौ नौकरियाँ उत्पन्न होंगी। और ईएमएनआई कंपनी लिमिटेड ने बैटरी प्रौद्योगिकी विकास के लिए 40 करोड़ रुपए का योगदान दिया, जिससे लगभग कितनी सौ नौकरियाँ सृजित होंगी। कर्नाटका की औद्योगिक और तकनीकी विकास का केंद्र बनने की प्रतिबद्धता को यह समझौता ज्ञापन उजागर करते हैं। Next is Elisa de Anda Madrazo assume FATF presidency for 2024-26। तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की अभी न्यू प्रेसिडेंसी किसको दी गई है? बेसिकली एलिसा डी एंडा को, जो कहाँ से बिलोंग करती हैं? मेक्सिको से बिलोंग करती हैं, जो जुलाई 2024 से जून 2024 तक अपना कार्यभार संभालेंगी। Clear? Okay. Next is recently Asian Development Bank and Aadhaar Housing Financial Bank partner to expand housing loan for low income women. तो दो ऑर्गेनाइजेशन है, Asian Development Bank, Asian Vikas Bank और उसके साथ साथ हाउसिंग फाइनेंशियल लिमिटेड। इन दोनों बैंकों ने एक समझौता किया है जिसके अंदर ये कम आय वाली महिलाओं के लिए हाउसिंग लोन प्रोवाइड करेंगे। क्लियर? पहला अंतरिक्ष दिवस 23 अगस्त 2024 को मनाया जाएगा, जो चंद्रयान तीन की चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र में सफल लैंडिंग की स्मृति में होगा। यह कार्यक्रम देश भर के स्नातक, स्नातकोत्तर पीएचडी छात्राओं के लिए खुला है, जिसमें दो स्तरीय स्क्रीनिंग प्रक्रिया है।
Clear? Okay, next is sports news. Lewis Hamilton win the British Grand Prix 2024। तो लुइस हैमिल्टन ने ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2024 जीत ली है और ये इनका नाइन टाइटल है और ये एफ वन पहले एफ वन ड्राइवर भी रहे हैं। क्लियर? रेड बुल के मैक्स वेस्टरपन 1.465 सेकंड पीछे रहे और मैकलेरन के लैंडो नॉरिस तीसरे स्थान पर रहे। Next is important day, world zoonosis day 2024। तो हर साल 6 जुलाई को जूनोटिक रोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? जूनोसिस डे। यह दिन जुलाई अठारह में लुई पाश्चर द्वारा मनुष्यों के लिए रेबिस के खिलाफ पहला टीका लगाने की वर्षगांठ को समर्पित है। रेबिस का टीका एक पागल कुत्ते द्वारा काटे गए नौ वर्षीय लड़के को बचाने के लिए पहली बार लगाया गया था और इस दिन का उद्देश्य जूनोटिक बीमारियों के प्रसार को रोकना और भविष्य में संक्रमण के खतरों का प्रबंधन करना है। Next is international day of cooperation 2024। तो 6 जुलाई को हम सेलिब्रेट करते हैं अंतर्राष्ट्रीय सहकारी दिवस। क्लियर? तो ये प्रतिवर्ष जुलाई के पहले शनिवार को सहकारी समिति के प्रति जागरूकता बढ़ाने और अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता, आर्थिक दक्षता, समानता और विश्व शांति के विचार को बढ़ावा देने के लिए हर साल मनाया जाता है। इस बार की थीम रही है cooperative building a better future for all. सहकारी समितियाँ सभी के लिए एक बेहतर भविष्य का निर्माण कर रही हैं। Next is world Kiswahili language day 2024। तो जो किस्वाहिली भाषा है उसको बढ़ावा देने के लिए 7 जुलाई को दुनिया तीसरा विश्व किस्वाहिली भारत भाषा दिवस मनाएगी और ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाएगा? ये पेरिस में यूनेस्को के मुख्यालय में सेलिब्रेट किया जाएगा। और इस बार की थीम है Kiswahili education and culture of peace. Kiswahili की भूमिका को संस्कृतियों के बीच समझ और संदर्भ को बढ़ावा देने में रेखांकित करता है। Next is appointment and resignation news. तो labour leader Keir Starmer appointed as the UK 58 prime minister. तो लेबर पार्टी के लीडर हैं कीर स्टारमर, जिन्हें अभी यूनाइटेड किंगडम के 58 प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है और वो किसकी जगह लेंगे? ऋषि सुनक की जगह लेंगे। तो लेबर पार्टी ने इस बार पार्लियामेंट्री चुनाव में चार सौ बारह सीटें जीती थी, जबकि कंजर्वेटिव पार्टी ने 121 सीटें जीती हैं। स्टारमर गॉर्डन ब्राउन के बाद पहले लेबर पार्टी के प्रधानमंत्री और टोनी ब्लेयर के बाद पहले लेबर नेता हैं जिन्होंने आम चुनाव जीता है। मुख्य कैबिनेट नियुक्तियों में एंजेला रेयर को उप प्रधानमंत्री, राचेल जेन रीव्स को वित्त मंत्री और डेविड लेमी को विदेश मंत्री और जॉन हीली को रक्षा मंत्री के रूप में शामिल किया गया है।
Next is appointment and resignation news. Justice Sheel Nagu appointed Chief Justice of Punjab and Haryana High Court. तो राष्ट्रपति के पास पावर होती है कि वो स्टेट्स के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को अपॉइंट करते हैं। तो जस्टिस आर बेसिकली राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने न्यायमूर्ति शील नागू को पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय का छियासठवां मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है। न्यायमूर्ति नागू पहले मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में सेवा कर रहे थे। तो ये एक्टिंग चीफ जस्टिस थे मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के, जिन्हें अभी चीफ जस्टिस अपॉइंट किया गया Punjab and Haryana high court के। इनका जो अपॉइंटमेंट है वो सुप्रीम कोर्ट की कॉलेजियम सिस्टम, जो कि रिटायरमेंट ऑफ सीजे रविशंकर झा के रिटायरमेंट के बाद इनकी नियुक्ति की गई है। Clear? Next is Masoud Pezeshkian elected Iran president, implication for India. तो मसूद को अभी ईरान के राष्ट्रपति चुना गया है। तो मसूद एक अनुभवी विधायक और हृदय शल्य चिकित्सक ने ईरान का राष्ट्रपति चुनाव जीत लिया है। उनके चुनाव में कट्टरपंथी सईदी जलीली को हराया है। तो सईदी जलीली को हराकर मसूद बेसिकली अब कहाँ के राष्ट्रपति बन गए हैं? ईरान के नए राष्ट्रपति अपॉइंट हो गए हैं। Clear? Next is NATO summit. Biden host historical meeting with strong support for Ukraine. So NATO शिखर सम्मेलन, बाइडन ने यूक्रेन के लिए मजबूत समर्थन के साथ ऐतिहासिक बैठक की मेजबानी की है। तो राष्ट्रपति जो बाइडन 9 से 11 जुलाई तक वॉशिंगटन डीसी में नाटो शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहे हैं। शिखर सम्मेलन में स्वीडन को एक नए सदस्य के रूप में शामिल किया गया है, जो नाटे के, नाटो के विस्तार को दर्शाता है। बाइडन का उद्देश्य सैन्य, राजनीतिक और वित्तीय बेसिकली सहायता की अपेक्षित घोषणाओं के साथ यूक्रेन के लिए समर्थन को मजबूत करना है। क्लियर? नाटो की 75वीं वर्षगांठ का स्मरण और यूरो एटलांटिक सुरक्षा में इसकी भूमिका को रेखांकित करता है। Next is John Loudon, Oscar winning producer, passed away at the age of 63। तो ऑब्चुरी न्यूज से है। जॉन लडानू जो अभी क्या थे, basically the Oscar winning producer थे, has passed away at the age of 63। He was known for his collaboration with director James Cameron on film like Titanic and Avatar series. His passing marks a great loss to the world of cinema. So ये थी आज की न्यूज़ जो हमने सेवन्थ और 8 जुलाई 2024 की एक साथ कवर की है। I hope you understand this session. एक बार क्विक रिवाइज करेंगे आज का सेशन। आज हमने देखा इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेशन 2026, फिलिप्स और Japan strengthen security tie with new basically agreement. उसके साथ साथ भारत सरकार ने आईएसआई मार्क मैंडेटरी कर दिया है stainless steel and aluminium kitchen utensils पर।
लोकमत के संस्थापक जवाहर दर्डा की स्मृति में सौ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दस कीर्ति चक्र और छब्बीस शौर्य चक्र प्रदान किए हैं। हाथरस की भागदौड़ को देखने के लिए एक न्यायिक आयोग का गठन किया गया। पीयूष गोयल ने जो लाइसेंस के ऊपर शुल्क लगते थे, उनकी, उनमें रियायतों की घोषणा की है। संस्कृति मंत्रालय ने छियालीसवीं विश्व धरोहर समिति की बैठक के लिए परियोजना परी की शुरुआत की। झारखंड की अभ्रक खदानों में को श्रम, बाल श्रम मुक्त कर दिया गया है। उसके अलावा व्यूमेन एंटरप्राइजेस को बढ़ाने के लिए अभी हमने देखा था शहर प्रोग्राम स्टार्ट किया, आरबीआई ने पाँच बैंकों पर पेनल्टी लगाई, बनारस मर्चेंटाइल कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस कैंसिल कर दिया गया, Paytm healthy SATHEE basically Paytm के थ्रू लॉन्च की गई है, एलआईसी ने आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक में अपनी जो हिस्सेदारी है उसको बढ़ा लिया है, कर्नाटका ने डीएन सॉल्यूशन और E M N I company limited के साथ मिलकर 1040 करोड़ रुपए के दो समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। उसके अलावा हमने देखा एफएटीएफ की अध्यक्ष अपॉइंट हुई है। भारत के स्वदेशी हल्के टैंक जोरावर का अनावरण हुआ है। फैटी लीवर रोग से निपटने के लिए I N F L I M E N network launch किया गया है। उसके साथ साथ यहाँ पर हमने कुछ न्यूज़ देखी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से इसरो ने भारतीय अंतरिक्ष hackathon first national space day पे अनाउंस किया है। लुइस हैमिल्टन ने अभी स्पोर्ट्स से ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स जीत ली है। कुछ हमने डेज से न्यूज़ देखी, जुनोसिस और किस्वाहिली भाषा दिवस। उसके साथ साथ यूके के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं जो लेबर पार्टी से कीर स्टार्मर। शील नागू को अभी पंजाब और हरियाणा का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। मसूद पेज़ेश्कियान ईरान के राष्ट्रपति निर्वाचित भारत के लिए प्रभाव है। उसके साथ साथ अभी ऑप्चरी में ऑस्कर विजेता निर्माता जॉन लैंडो का तिरालीस वर्ष की उम्र में निधन हो। तो ये थी हमारी आज की important news. I hope you understand this session. Thank you.